गुट मॉनिक, आज हम लुहामा के बारे में सीखेंगे गोमर एक प्रोस्टिटूट थी, जो के एक बहुत ही फेद्फुल प्रॉफिट की वाइफ बनी जिसका नाम होसिया था इनके तीन बच्चे थे, दो बेटे जिनका नाम जेज्रियल और लुएमी था और बेटी जिसका नाम लुहामा था हम इनकी फुल स्टोरी बाइबल की किताब होसिया में पढ़ सकते हैं डुक्टर लुहामा का जिकर इस किताब में दो दफ़ा आया है होसिया पहला बाब आठ हाएत में पढ़े जब ये बेटी पैदा हुई तो खुदा ने होसिया को कहा कि अपनी बेटी का नाम लुहामा रख जिसका मतलब है नॉट लवड क्यूंके मैं इस्राइल को अब अपना प्यार ना दिखाऊंगा और यहां ऐसा महसूस होता है कि गोमर ने रोहामा को वो प्यार ना दिया जो एक मा अपनी बेटी को दे दी है क्योंके वो होसिया को छोड़ कर अपनी बद्कारी की दुनिया में वापस चले गई होसिया उसे धून कर वापस लाया और लुहामा को बाब अपनी बेटी से बहुत प्यार करता था और यकीन है खुदा भी उस से प्यार करता था अगरचे उसका नाम नॉट लव्ट था एक वक्त था कि इस्राइली खुदा के फरामबरदार ना थे और मुख्तलिफ नभीयों के जरीए उन्हें तौबा की तरफ माइल कर रहा था उसने होसिया और गौर्मर के बच्चों के नामों को इस्तमाल किया जिनका नेगिटिव मतलब था जेज्रेयल का मतलब है गौड सौव यनि कि खुदा अपने लोगों पर पनिश्मेंट लाएगा लोहामा का मतलब है नोट लवड यनि खुदा इन लोगों को यनि इस्तराइलियों को प्यार नहीं करेगा और नहीं उन्हें माफ करेगा लोहामा का मतलब है नोट माई पीपल कि अब इस्राइल के लोग उसके अपने लोग नहुंगे अगरचे लोहामा का मतलब है कि नोट लवड लेकिन खुदा उससे बहुत प्यार करता था जिसने उसे पैदा किया है हमें इस से ज्यादा कोई मालुमात इस लड़की के बारे में नहीं मिलती है क्या पता वो अपने बाप के नक्षे कदम पर चल कर उसकी तरह वफदार थी या फिर माँ की तरह बेवफ़ा वी आर नोट लोहामा तो गाड बाइबल की ये सारी कहानी खुदा के प्यार के शिद्द को बियान करती है In spite of our faults and failures हम कितने ही उस से दूर भागे खुदा ने बेशक हमारे गुनाहों से प्यार नहीं किया लेकिन वो हम से बे इंतहा प्यार करता है हमारा imperfect behavior या हमने जो कुछ भी किया उसको नाखुश करता है वो अपनी grace और महरबानी हम से दूर नहीं रखता Our unfaithfulness and our faithlessness does not diminish his faithfulness God loves us freely and deeply God's love is the greatest delight The brightest sunshine And the most joyous song खुदा का प्यार मस्बूत और सचा है उसके लोगों के लिए जो के गलीज, शिकस्त, खुरदा और हारे हुए हैं हेदी बेकर का कहना है कि खुदा का प्यार इतना वसी है कि वो मेरी अंधेदी जिन्दगी में रोशनी की किरन है वो आया कि हम जिन्दगी पाएं और कश्चत की सिन्दगी पाएं वो आया कि कुछले हुआं को आजाद करें और वो जो भुला दिये गए थे और वो जो आउट कास्ट थे और वो जो बेमार है और यहां तक कि उसने उस मरते डाकू के लिए भी जो सलीपर उसके साथ था उससे प्यार किया खुदा के बादशाहत इतनी वसी है और वहां पर उसका जो उसका जुस पर इमान रखता है दाखला मामनों नहीं है खुदावंद इस स्टोरी के बाइस आपको भरी बरकतों से मामूर करें अमेल